हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है tashmina fashion चैनल पे। और आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत frontneck design बनाना बताऊंगी। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो। नेक बनाने के लिए हमने यहाँ पे पेस्टिंग कैनवास लिया हुआ है, जिसकी लंबाई 14.5 इंचेस है और इसकी चौड़ाई जो है वो 11 इंचेस है। अभी इसे सेंटर से अच्छी तरीके से मोड़ेंगे और हाथों से अच्छी तरीके से हमें प्रेस कर लेना है। अब जो है हमें गले की चौड़ाई का निशान लगाना है, जो कि है 3 इंचेस। और अब गले की लंबाई का निशान लगाएंगे 6.5 इंच पे। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं जितना आपको गले की गहराई चाहिए। और नीचे की तरफ से भी 3 इंच का निशान लगा लेंगे और अंदर की तरफ से हमारा राउंड नेक ड्रॉ कर लेंगे। ये जो गोलाई जो हमने रखी हुई है वो गोलाई जो है 1 इंच पे है। अभी नीचे की तरफ जो है हमारा डायग्राम ड्रॉ करना है। अभी 7 इंच पे एक निशान लगा लेंगे और नीचे की जो चौड़ाई होगी हमने जो है आधा इंच रखना है, टोटल 1 इंच उसकी चौड़ाई हो जाएगी। अभी जो नेक है और नेक, नेक से जहाँ पे हमने निशान लगाया है वहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे सीधा। और अब कर लेंगे इसकी कटिंग। बाहर की तरफ जो एक्स्ट्रा कैनवास है उसे कट कर लेंगे। अब जो है हमारा जो अंदर की तरफ जो नेक है उसे कट कर लेंगे और नीचे की तरफ से हल्का हल्का कैनवास कट करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है, बस हल्का हल्का सही कट कर लेना है। देखिए हमारा जो नेक है वो रेडी हो चुका है। अब इसे पेस्टिंग कैनवास को हमने एक फैब्रिक पे पेस्ट कर लेना है। देखिए हमने जो फैब्रिक पे भी पेस्ट कर लिया हुआ है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक उसे भी कट कर लिया है और दोनों कोनों से इसे का कट कर लिया है कि जो है वहाँ से फैब्रिक जो है आसानी से मुड़ जाए। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे अंदर की तरफ मोड़ते हुए उस पर हमने जो है सिलाई लगा लेनी है। अब नेक को मोड़ेंगे इस तरीके से और सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लेंगे। अब हमने जो है कुर्ती का फ्रंट पार्ट लिया हुआ है और सेंटर में एक निशान लगा लेंगे और जो हमने कुर्ती पे कट लगाया हुआ है और जो नेक के कट है दोनों कट को कट से मिलाएंगे और सेंटर में बड़ा टाका करके सिलाई लगा लेंगे कि हमारा जो नेक है वहाँ पे फिक्स हो जाए, हमें जो नेक है अटैच करने में आसानी हो। हमारा हमने जो निशान लगाया हुआ है निशान को मिलाते हुए हमने जो है नेक अटैच करना है।
अब हमने जो है नेक पे सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई हमारी जो कैनवस के बिल्कुल किनारों पे होगी। इससे क्या हमारी नेक पे अच्छी तरीके से एक फिनिशिंग आ जाएगी। अगर आपकी जो सिलाई है वो पेस्टिंग कैनवस पे लग भी जाती है तो कोई कोई बात नहीं। अब जो अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करके निकाल देंगे। ये हमें ध्यान से कट करना है, हमारा जो फैब्रिक है वो नहीं कटना चाहिए। हमारा जो नेक है उसे रॉन्ग साइड टर्न करके इस पर बड़ा टका करके सिलाई लगा लेंगे। बाद में इस सिलाई को निकाल के हैंड स्टिच कर लेंगे और जो यहाँ पे नोखा है उसको अच्छी तरीके से हमें जो निकालना है। हमने नेक पे लगाने के लिए यहाँ पे तिरछी पट्टी ली हुई है और हमने यहाँ पे जो है इसे थ्रेड पाइपिंग बना लेना है। थ्रेड को सेंटर में रखेंगे और इस तरीके से फैब्रिक को मोड़ना है और इस पे किनारों पे सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे हम वन फुट की हेल्प से इस पे सिलाई लगाएंगे। अगर आपको नेक पे लगाना है तो आप तिरछी पट्टी कट करके थ्रेड पाइपिंग बनाएं। अगर आपको कहीं दामन वगैरह में लगाना है तो आप सीधी पट्टी कट करके थ्रेड पाइपिंग बनाएं। इसी तरीके से पूरे थ्रेड पाइपिंग पे हमने सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे अंदर की तरफ मोड़ते हुए उसके ऊपर भी हमने जो सिलाई लगा लेनी है। इससे क्या होगा, हमारी जो पाइपिंग में फिनिशिंग आ जाएगी। जब हम नेक पे लगाएंगे पीछे की तरफ से एक अच्छी तरीके से इसका फिनिशिंग और एक लुक होगा। इसी तरीके से हमने जो है पूरे में लगा लेना है। देखिए हम हमने जो थ्रेड पाइपिंग है पूरी बना ली हुई है। अब इसे नेक पे रखेंगे बिल्कुल इस तरीके से और हमने जो है थ्रेड पाइपिंग पे हल्की हल्की सिलाई लगानी है। ये हमें जो है पाइपिंग जो है हल्के हाथों से लगाना है या ज़्यादा खींच के नहीं लगाना है।
जिस तरीके से हमने एक तरफ जो है थ्रेड पाइपिंग लगाई हुई है, उसी तरीके से हमने जो है दूसरी तरफ भी थ्रेड पाइपिंग लगा के तैयार कर लेना है। अभी जो एक्स्ट्रा थ्रेड पाइपिंग है उसे नीचे की तरफ से कट कर लेंगे और दूसरी तरफ भी हमने जो है थ्रेड पाइपिंग लगाना है। देखिए हमने एक तरफ इस तरीके से फिनिशिंग के साथ लगाई हुई है, उसी तरीके से दूसरी तरफ भी फिनिशिंग के साथ लगाना है। देखिए हमने दोनों तरफ पाइपिंग लगा के तैयार कर ली हुई है। यहाँ पे एक सीधी पट्टी बनाई है, ऊपर की तरफ ये बंद है। ये हमने जो है कट बंद करने के लिए लग बनाई हुई है। देखिए हमने यहाँ पे बारीक डोरी बनाई हुई है, आप चाहें तो इससे भी बारीक बना सकते हैं। और इसे छोटे छोटे पीस कट कर लेंगे, लगभग डेढ़ इंच के आसपास है। अब इसे इस तरीके से मोड़ते हुए एक लूप बनाना है और इसे हमने जो है नेक के नीचे रखना है और इस पर स्टिच कर लेना है। इसी तरीके से दो और हमने जो है लूप बना के लगाना है। जो हम दूसरा लूप लगाएंगे, दोनों लूप के बीच में एक इंच का गैप होगा। एक इंच के बाद हमने जो है दूसरा लूप लगा के स्टार्ट कर लेना है, क्योंकि हमने जो है दूसरी तरफ से भी लूप लगाना है, तो इसलिए हमने जो है एक डेढ़ इंच का गैप छोड़ा हुआ है। अब दूसरी तरफ भी हमने जो है सिलाई लगा लेनी है एक अच्छी तरीके से। अब जो हमने एक डेढ़ इंच की जगह छोड़ी थी, अब दूसरी तरफ से हमने जो है उसी जगह पे लूप लगा लेना है। जो दूसरी तरफ से इस तरफ भी हमने जो है तीन लूप लगाना है।
अब जो है हमने लूप लगाया हुआ है, उसके ऊपर हमने ये वुडन बटन लिया हुआ है, ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। इसे हमने जो है नीडल की हेल्प से स्टिच कर लेना है। हम तीनों लूप के ऊपर तीन तीन बटन रखे हैं। आपको हमारी आज की design कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।